आपके फेस पे बहुत सारे अनचाहे बाल है और इसको साफ करने के लिए अगर आप Wax कराती हैं अपने फेस पे या तो आप रेजर का यूज करती हैं, चाहे वो अपर लिप का बाल हुआ या तो कान का साइड का, तो आपके फेस पे पिंपल्स निकल सकता है, वो भी काफ़ी ज़्यादा, स्किन काफ़ी ज़्यादा डार्क हो सकता है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। इसका यूज करके मेरी सिस्टर ने भी अपने facial hair को ख़त्म कर लिया और जिनको भी मैं इसके बारे में बताई हूँ ये बहुत अच्छा काम करता है। आज बिल्कुल यूनिक चीज़ आप लोग को बता रही हूँ। इस तरह का वीडियो आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। और ये फेस पे लगाते ही आपको रिजल्ट मिलेगा तुरंत। ये बहुत अच्छा काम करता है, इसके बारे में आपको ज़रूर जानना चाहिए और एक बार तो ज़रूर लगाना चाहिए अपने फेस पे। अगर आपके फेस पे काफ़ी ज़्यादा बाल है और उसे आप नेचुरल तरीके से हटाना चाहती हैं तो, तो चलिए देख लेते हैं कि इसे हम किस तरीके से तैयार किए हैं। तो चलिए फ्रेंड देख लेते हैं कि इसे हम किस तरीके से तैयार करने वाले हैं। फेस पे भी लगा के लाइव रिजल्ट भी आप लोग को दिखाऊंगी कि ये किस तरीके से बालों को क्लीन करता है, चाहे वो कितने भी मोटे तीखे बाल हो। आपको एक ऐसा बर्तन लेना है जिसे आप गैस पे रख सकती हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिए हैं एक तड़का पैन और इसमें जो व्हाइट कलर का पाउडर है, कमेंट करके क्या आप लोग बता सकते हैं कि ये क्या है। चलिए मैं ही बता दे रही हूँ। आप यहाँ पे खड़ा चीनी भी ले सकती हैं, चीनी का पाउडर भी ले सकती हैं। मैं यहाँ पे चीनी का पाउडर ले रही हूँ एक चम्मच भर के, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। खड़ा चीनी भी लीजिएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चीनी जो होता है नेचुरल Wax होता है, जो कि मैं बहुत सारा वीडियो में बता चुकी हूँ, तो चीनी के फायदे आज नहीं बताने वाली हूँ। आज सीधे सीधे हम रेमेडी पे आने वाले हैं कि ये किस तरीके से बनाना है और फेस पे कैसे काम करेगा। एक चम्मच आपने यहाँ पे चीनी का पाउडर लेना है और दूसरी चीज़ इसमें हम क्या लेंगे उसे दिखाने से पहले आप लोग से छोटा सा रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि प्लीज़ प्लीज़ अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो एक लाइक का बटन दबा दीजिएगा, बहुत मेहनत लगता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। एक चम्मच चीनी पाउडर है। दूसरी चीज़ हम यहाँ पे आधा चम्मच से भी कम ले रहे हैं बेसन, जो कि चने का दाल का होता है, ठीक है। बेसन की क्वांटिटी बहुत कम है, आप लोग देख सकते हैं। एक चम्मच चीनी में हम यहाँ पे बिल्कुल आधा स्पून से भी कम है बेसन, बहुत कम बेसन लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। आज जो घरेलू उपाय आप लोग को बता रही हूँ, आप सभी को पता है कि मेरे हर एक वीडियो में आपको कुछ ना कुछ यूनिक ज़रूर देखने को मिलता होगा और इस तरह का मैं अपने फेस पे ट्राई करती रहती हूँ और आज बिल्कुल यूनिक चीज़ आप लोग को बता रही हूँ, तो इसे आप एक बार थोड़ा सा रेमेडी पे विश्वास करके लगाइएगा ज़रूर, बहुत अच्छा है, आपके फेस पे काम करेगा। क्योंकि जो चीज़ आज मैं आप लोग को बता रही हूँ ये इंस्टेंट काम करता है facial hair को हटाने में, चाहे आपके फेस पे कितने भी मोटे तीखे बाल है, चाहे आप अपने फेस पे कितनी बार भी Wax करा चुकी हूँ, उस पे भी ये काम करेगा, ठीक है। इसमें हम ले रहे हैं आधा स्पून भर के शहद। शहद की क्वांटिटी भी थोड़ा कम ही है।
क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये शिकायत होता है कि मेरे फेस पे शहद नहीं सूट करता है और इसे भी बारिश का मौसम है तो फेस पे और ज़्यादा पिंपल्स निकलने का चांस रहता है। पर एक बात मैं आप लोग को बताना चाहती हूँ कि अगर आप इस तरीके से शहद अपने फेस पे लगाएंगी तो बिल्कुल भी आपके फेस पे एक भी पिंपल्स नहीं निकलेगा, आपका स्किन ऑयली नहीं होगा, ठीक है। तो शहद आपने यहाँ पे आधा स्पून लेना है और इसमें दो चम्मच भर के मैं यहाँ पे ली हूँ पानी, जो कि पीने वाला पानी होता है, ठीक है। आप यहाँ पे गुलाब जल भी ले सकती हैं, लेकिन कई केस में ऐसा होता है कि गुलाब जल हमारे पास नहीं होता है, तो मैं आप लोग को वही बताती हूँ जो आपके घर में ईजिली मिल जाए। दो चम्मच आपने यहाँ पे पानी ले लेना है और ले करके इसे अच्छे से मिक्स करेंगी तो जितना भी गुठली होगा सब वो ख़त्म हो जाएगा। अभी आप लोग देख सकते हैं। इसे जब मिक्स करेंगी और गैस पे रख करके आपको सिर्फ तीन से चार मिनट के लिए पकाना है। पकाने पे इस तरीके से इसका कलर हो जाएगा। इसमें दो चीज़ और जाएगा। वीडियो पर बने रहिएगा, रिक्वेस्ट कर रही हूँ। आप लोग पता नहीं क्यों वीडियो पूरा नहीं देखते हैं और बाद में जो कमेंट करते हैं बहुत ज़्यादा ख़राब लगता है। हर एक रेमेडी अपने आप में बेस्ट है, काम करता है, बस सही तरीका आपको आना चाहिए, उसके लिए वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा, ठीक है। इसे स्पून से चला चला करके ठंडा कर लेना है। अब इसे हम दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर ले रहे हैं। अब ये हल्का सा गुनगुना है, ज़्यादा नहीं, गर्म नहीं है, हल्का सा गुनगुना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लिए हैं। इसका कलर आप लोग देख सकते हैं। ये आपके फेस के बाल को भी साफ करेगा, आपके फेस पे किसी भी तरह का skinproblem है उस पे भी ये काम करेगा। इसमें चीनी भी है प्लस बेसन भी है। आप सभी को पता है कि बेसन हमारे स्किन के लिए कितना ज़्यादा फायदेमंद होता है और बेसन का यूज आप सभी किए होंगे facial hair को हटाने के लिए, लेकिन ये तरीका आप सभी को नहीं पता होगा। एक बार मेरे तरीके से करके देख लीजिए बेसन का यूज जो आपके फेस पे काम करेगा। हैरान हो जाएंगी सच में, मेरी तरह आप भी हैरान हो जाएंगी। हमारे फेस पे बाल आना बिल्कुल नेचुरल है, नॉर्मल है, ये कोई skinproblem नहीं है। कई बार हमारे शरीर में हार्मोन्स चेंज होता है, उसके वजह से फेस पे बाल आ जाता है, पीसीओडी की समस्या बढ़ जाती है, प्रेगनेंसी के टाइम फेस पे बाल आ जाता है। तो ये कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। इसका इलाज आप घर पे अपने हाथों से, अपने घर के चीज़ों से facial hair को हटा सकती हैं, ठीक है। ये कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं है। इसमें आपने लेना है दो से तीन बूंद, ज़्यादा नहीं, कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल। आपका जो भी ऑयल फेवरेट हो आप इसमें ले लीजिएगा। मेरा फेवरेट कोकोनट ऑयल है तो मैं यहाँ पे दो से तीन बूंद ली हूँ ताकि स्किन हमारा सॉफ्ट रहे, ड्राई ना हो। इसे लगाने के बाद निकालने में भी थोड़ा सा आसानी हो जाए, ठीक है।
तो सिर्फ दो से तीन बूंद आपने यहाँ पे नारियल का तेल लेना है और डालकर इसे स्पून से आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करेंगी तो बिल्कुल क्रीम की तरह देखने में आ रहा है, आप लोग खुद देख सकते हैं कितना अच्छा सा ये देखने में लग रहा है। अब इसे हम फेस पे कैसे लगाएंगे, लगाने का प्रोसेस क्या है वो तो आगे मैं आप लोग को दिखाऊंगी, बने रहिएगा वीडियो पर। और इसे लगाते समय कुछ बातों का ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। तो अभी ये रेमेडी बन गया है, अब इसमें हम कुछ भी नहीं मिक्स करेंगे, ये अपने आप में काफ़ी है। चलिए देख लेते हैं फेस पे किस तरीके से लगाना है। अभी मैं जस्ट फेस को क्लीन करके ही आई हूँ। कुछ भी मैं अपने फेस पे लगाती हूँ तो सबसे पहला स्टेप होता है फेस को क्लीन करना। हमारा फेस जब क्लीन रहता है ना, ऊपर से हम कुछ भी लगाते हैं तो पोर्स के अंदर जाता है, तो उसका रिजल्ट हमें तुरंत देखने को मिलता है। तो सबसे पहला स्टेप है फेस को क्लीन करना। और जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बाल है, वैसे तो हम इसे पूरे फेस पे लगा रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं, लेकिन कान के साइड में काफ़ी ज़्यादा बाल होता है और अपर लिप पे, तो हम यहाँ पे थोड़ा ध्यान से अच्छे से इस क्रीम को लगाएंगे। लगा करके इसे आपको छोड़ देना है कम से कम 20 से 25 मिनट के लिए। बारिश का मौसम है तो जल्दी से सूखेगा भी नहीं, तो थोड़ा सा टाइम दीजिएगा 20-25 मिनट के लिए। इसे भी काफ़ी ज़्यादा पतला एक क्रीम है तो जल्दी से सूख जाएगा। अब आपके तरफ मौसम कैसा है उस हिसाब से टाइम लग सकता है। तो अभी इसे हम अच्छे से अपने पूरे फेस पे लगा ले रहे हैं। ये हमारे फेस के टैनिंग को भी साफ करेगा, हमारे लूज स्किन को भी टाइट करेगा। हमारे फेस पे एक तरीके से देखा जाए तो बहुत अच्छा ये काम करेगा। जो भी skinproblem है, हर एक skinproblem को ये जड़ से ख़त्म करेगा। तो पूरे फेस पे लगाइएगा, हाथ पैर पे भी आप लगा सकती हैं, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। हाथ पैर पे भी काम करेगा, फेस पे तो करेगा ही करेगा। अगर आपके पैर पे हाथ पे काफ़ी ज़्यादा घने मोटे बाल है तो आप इसमें चीनी की क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा कर लीजिएगा, थोड़ा सा इसे और चिपचिपा कर लीजिएगा ताकि बहुत अच्छा ये काम करे, ठीक है। तो अभी इसे हम लगा लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं। लगाकर हम छोड़ेंगे करीब 20 से 25 मिनट के लिए। मेरे तरफ मौसम थोड़ा सा ख़राब हो गया है, बारिश हो रहा है, तो थोड़ा सा टाइम हम देंगे तभी ये काम करेगा। बारिश के मौसम में हमारा स्किन काफ़ी ज़्यादा ऑयली भी हो जाता है, चिपचिपी भी हो जाता है, लेकिन इस तरीके का पैक आप अपने फेस पे लगाएंगी तो आपका स्किन ऑयली भी नहीं होगा और आपके फेस के जो बाल है वो भी हट जाएगा। तो अभी इसे लगाए हुए करीब 15-20 मिनट हो गया था, मेरे स्किन पे सूख भी गया था। तो अभी हमें कॉटन को गीला कर लिए हैं और इसी से हम क्लीन करने वाले हैं। आप यहाँ पे हैंकी भी ले सकती हैं, जैसे आप लोग को आसान लगे। डायरेक्ट पानी से मत धुलिएगा, थोड़ा सा या तो हैंकी का यूज कर सकती हैं या तो कॉटन का। थोड़ा बालों के अपोजिट डायरेक्शन में अच्छे से आपको इसे क्लीन करना है। उसी एरिया पे क्लीन करिएगा जहाँ पे बाल है। पूरे फेस को क्लीन करने की ज़रूरत नहीं है, पूरे फेस पे आप ठंडे पानी से धुल लीजिएगा। आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ इसे लगाइएगा और जैसा भी आप लोग को रिजल्ट मिले अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।